ये है दिल्ली दर्पन दिल्ली नगर निगम चुनाव की तयारी हर जगा की जा रही है और सभी राशनेतिक पाटियों ने जोर लगाना शुरू कर दिया है दिल्ली कैंग के नांगाल गाउं में लोगों ने अपने विधायक विरेंद्र कादियान से मीठे पाने की शिकायत की लेकिन अभी तक कोई भी सुनवाई नहीं की गई जानकारी के मुताबिक गाउं में या तो पानी आता नहीं है और अगर आता है तो वे इतना खारा होता है कि पीने लाइक भी नहीं होता लोगों की माने तो पांत साल पहले विधायक ने नारियल फोड कर पाइपलाइन का उध्धाटन किया था लेकिन उध्धाटन के बाद गाउं वासियों को पानी के लिए परिशानी का सामना करते देखा गया अभी तीन साड़े तीन महीने पहले नोने उध्धाटन करा है सितनामद्वार गेट पे कि हम पानी आपके लिए ला रहे हैं और काफी लड़ोड़ो भी बाटे गए गयती भी मारी गई अब उस तीन महीने पलस हो गए है पर अभी तक तो ना कोई कहीं काम चालू है ना कु को सुरुदा होगी ना और ये काफी वादे करके जा चुका है वी तक कोई वादे उन्होंने पूरे नहीं करें साथ ही लोगों ने बताया कि पिछले कई सालों से गाउं के बच्चे और बुजुर्ण पानी के कारण बिमार होते देखे गए और कुछ की तो जान भी चली ग सब्सक्रापइब Article 5. लड़िए कर जाते हैं लोग से लेडिस है और वैसे डीच नहीं जा तो अर विदाइक जाड़ोबा ओने वह इधर आते आते जाते घथा बो किसी की अप अजक और मरनेً ऑच्छाम कभी कोई नहीं करवा है और टो जीची और और कदो रहा impacting अब देखना ये है कि लोगों की इस समस्या का समाधान विधायद साहब करते हैं या नहीं? बहुत ज्यादा कितनी परिशानी होती है और कैसे मैनेज कहां से लाते हैं पानी खतम हो जाता है तो ये पानी अच्छा नहीं लगता मत्ती आती है इसमें कभी-कभी बदबू भी आती है क्या करें? करी इस नमबर पार